आम तोर पर आपने लोगों को कहते सुना होगा कि यह कल्यूग है जहां कर्मों का फल इसी जन्म में मिल जाता है बकॉल शालिनी पाटिल शरत पवार की कहानी इसकी जीडी जाकती मिसाल है उन्होंने जैसा 41 सल पहले किया अज ठीक उनके साथ भी वैसा ही हुआ है यानि NCP चीफ शरत पवार के भतीजे अजीत पवार की बगावत को 41 सल पहले के उस घटना से जोड़ा जा रहा है अब आपको बता दे कि शालिनी पाटिल कौन है और वो शरत पवार के बारे में ऐसा क्यों बोल रही है तरसल शालिनी पाटिल दिवंगत कॉंगरेस नेता वसंत दादा पाटिल की पत्नी है शरत पवार के साथ हुए घटना क्रम के बारे में बात करते हुए उन्होंने कहा कि शरत पवार ने जिस तरह का बरताव वसंत राव के साथ किया था उनके साथ वैसा बरताव होना ही चाहिए था जो अजित पवार ने बीजेपी के साथ जाकर किया है जब शरत पवार ने कॉंग्रेस के नेता वसंत दाला पार्टिल को जटका देते हुए पार्टी छोड़ दी थी यह 1978 की बात है जब वो जनता पार्टी के समर्थन से महज 37 साल की उम्र में सूबे के CM बन गये और कॉंग्रेस देखती रह गई और अब उनके साथ जैसा को तैसा जैसी बात हुई है शालिनी पाटिल ने शरत पवार पर कड़ी प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि शरत पवार ने जिस तरह का बरताव वसंद राओ के साथ किया था उनके साथ वैसा बरताव होना ही चाहिए था जो अजित पवार ने बिजेपी के साथ जाकर किया है अब इस विधुवा नारी का अभिशाप तो लगे गा हीं पवार साहब आपका नाटक उधब नहीं समझ रहा लेकिन आपकी भी आंदरिक सहमती है सारा खेल तो आपका ही है वही राजनेतिक पंडितों का कहना है कि अजीत पवार का एंसीपी को जटका देना परिवार में विरासत की जंग का उभरना है जो लंबे समय से चली आ रही है शरत पवार की बेटी सुप्रिया सुले और अजीत पवार को राजनेतिक तौर पर प्रतिगंडी माना जा रहा है बहराल आपको बता दें कि अजीत पवार एंसीपी के मुख्या शरत पवार के भतीजे हैं जिन्होंने कॉंग्रेस से अलग होकर राश्टरवादी कॉंग्रेस पार्टी का गठन किया था जिसके बाद अब पवार परिवार में कला शुरू हो गई है टीम खबर अपडेट